Welcome back दोस्तों, आज मैं आपके सामने रिसेंटली थिएटर में रिलीज हुई एक तमिल हॉरर मूवी को लेकर आया हूँ। इसका नाम है pizza 3 the mummy. Pizza part one जबरदस्त हिट होने की वजह से इन्होंने और दो पार्ट्स ऑडियंस के सामने लाया। और सच बता रहा हूँ, इस मूवी का थीम भी सेम पार्ट वन ही की तरह है। मतलब इन्होंने अपने थीम को बदला नहीं, ये चीज मुझे बहुत ही अच्छी लगी। आप मूवी के बारे में बात करें तो एक बार जरूर देख सकते हैं कि Kiski atma hai, कैसे मरी, क्यों मार रही है, क्यों हीरो को नजर आ रही है, ये सारे एलिमेंट्स बहुत ही अच्छे लगे। तो चलिए फटाफट से मूवी की कहानी को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले उठा दो प्यार फॉलो इंस्टाग्राम। कहानी की शुरुआत में ही एक बंदा किसी ट्रिप पर जाकर वापस अपने घर आता है। इसकी एक छोटी सी फैमिली होती है, वाइफ, दो बच्चे। इसने अपने बच्चों के लिए गिफ्ट भी लाया होता है। उसके बाद ये बंदा अपने बैग से इजिप्ट की एक छोटी सी मूर्ति बाहर निकालता है। अपने वाइफ से कहने लगता है कि मेरे फ्रेंड ने इस कीमती चीज को मुझे तोहफे पर दिया, सात सौ साल पुरानी मूर्ति है ये, it's very precious. खैर फ्रेशअप और डिनर वगैरह करने के बाद जब ये सोने ही वाले होते हैं तभी इनकी घर की बिजली चली जाती है। वो दो बच्चे अपने पापा से जिद करने लगते हैं कि पापा पापा हमको एक कहानी सुनाओ और वो भी हॉरर वाली चाहिए मुझे। इसकी माँ डांटने लगती है कि रात के वक्त हॉरर की कहानियाँ कौन सुनता है, चुपचाप सो जाओ। तभी वो बच्चा अपने पापा से कहने लगता है कि पापा पापा मेरे फ्रेंड ने कहा कि हमारे घर के बाहर भूत आकर हर रात बास्केटबॉल खेलता है। वो बंदा कहने लगता है हाँ बास्केटबॉल से याद आया, मैं अपने बचपन का एक इंसिडेंट सुनाता हूँ, सुनो। मेरे स्कूल टाइम पर हमारे स्कूल में बास्केटबॉल का कंपटीशन चल रहा था। हमारी अपोजिट टीम जबरदस्त तरीके से पॉइंट्स बना रही थी और श्याम नाम का बंदा तो बहुत ही धांसूदार खेल रहा था। खेल के दरमियान पता नहीं कैसे श्याम को फिट्स आ गए। मैच रुकाकर श्याम को हॉस्पिटल ले गए। उस वक्त तो वो ठीक हो गया, तीन महीनों बाद उसकी मौत हो गई। मेरे दोस्तों ने कहा कि सैम जब जब ग्राउंड में दिखाई दे रहा था बास्केटबॉल खेलता था, लेकिन मैंने कभी उसको नहीं देखा। बेटा यह सब कुछ कहानियां हैं, असल में भूत वगैरह कुछ भी नहीं होते। खैर अब बहुत हो गई कहानियां, चुपचाप सो जाओ। तभी इस बंदे का बच्चा ये कहने लगता है कि पापा मेरे फ्रेंड ने कहा था कि आपने ही श्याम को धक्का दिया जिसकी वजह से उसकी मौत हो गई, लेकिन ये बंदा अपने बच्चे की बात को टालकर उसको सुला देता है। खैर आधी रात को ये खिलौना अपने आप चलने लगता है, वो भी म्यूजिक प्ले करते हुए। म्यूजिक की आवाज सुनने के बाद वो बंदा अपनी नींद से जाकर हॉल में आने लगता है। देखता है हॉल में कोई भी मौजूद नहीं। इस खिलौने को ऑफ कर देता है। आफ्टर सम टाइम ऊपर से खुद ब खुद एक बास्केटबॉल इसकी तरफ आता है। इसको कुछ भी समझ में नहीं आता। उसके बाद जब लाइट ऑन करने ही वाला होता है तभी इसको बास्केटबॉल बाउंस होने की आवाज आती रहती है। जहाँ से आवाज आ रही होती है वहां पर जाता है, लेकिन वहां पर कोई भी मौजूद नहीं होता। अचानक से वो आवाजें स्टॉप हो जाती है। ये देखने के बाद इस बंदे के पसीने छूटने लगते हैं। उसके बाद एक अनजान एंटिटी आकर इसको एक जबरदस्त तरीके से छापड़ लगाती है। इस तरह से यहाँ पर ये सीन कट होता है। खैर दूसरे सीन में एक टीवी न्यूज चैनल को दिखाया जाता है। टीवी न्यूज चैनल वालों ने चार लोगों को अपने टीवी न्यूज चैनल में बुलाया होता है और इन चारों के बीच डिबेट इस बारे में होता है कि इस दुनिया में भूत है या नहीं।
इन चारों में से एक साइंटिस्ट टाइप का बंदा होता है, एक लाइब्रेरियन होता है, एक लड़की होती है जिसका नाम होता है कायल। ये इस मूवी की हीरोइन है जो टेक्नोलॉजी के एक्सपर्ट होती है और चौथा बंदा एक स्वामी जी होता है। सो पहले एंकर स्वामी जी से पूछने लगता है क्या आपका मानना है कि इस दुनिया में भूत वगैरह होते हैं, क्या आप इस बात को प्रूव कर सकते हो? स्वामी जी कहने लगता है कि पहले मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ। चार हजार पहले इजिप्ट में एक रानी ने एक छोटे से स्टैचू को बनाया था। जब दूसरे लोग इस रानी के शहर पर हमला करने वाले थे तो इस रानी ने अपने शहर के नेगेटिव एनर्जी को इस छोटे से मूर्ति में समा दिया अपने शहर प्रजा को बचाने के लिए। और वो स्टैचू कोई मामूली स्टैचू नहीं है, पूर्णिमा के दिन अपने आसपास की आत्माओं को जगाती है वो। उस स्टैचू के बारे में काफी सारी किताबें भी लिखा। मैंने सुना है कि फिलहाल वो स्टैचू इंडिया में मौजूद है। यह सुनने के बाद साइंस में मानने वाला बंदा कहने लगता है ये सब कुछ अफवाह है। उसके बाद एंकर कयल से पूछने लगता है कि आपने कहा था कि भूत प्रेत से बात करने के लिए कोई ऐप डेवलप किया आपने, उसके बारे में क्या बताना चाहते हो आप? कयल कहने लगती है कि एक्चुअली इंसान और भूतों के बीच एक छोटी सी फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस है, मतलब some kind of sound waves. हर एक साउंड हमारे कानों तक नहीं पहुंच पाती। फॉर एग्जाम्पल जो आवाजें कुत्ते सुन सकते हैं वो हम इंसान नहीं सुन सकते, और उसी तरह चमगादड़ सेम उसी तरह से भूतों से कम्युनिकेट करने के लिए एक फ्रीक्वेंसी की जरूरत है और उसी के जरिए से मैंने इस एप्लीकेशन को डेवलप किया। सिंबल से बात करें तो ओइजा बोर्ड के बारे में आपने सुना ही होगा, उसका ही डिजिटल वर्जन है ये एप्लीकेशन। तभी साइंस मानने वाला बंदा कहने लगता है अच्छा आजकल भूतों से बात करने के लिए मोबाइल फोन इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है मेरा बेटा दो साल पहले एक्सीडेंट में मर गया, आपके एप्लीकेशन के जरिए से मुझे मेरे बेटे से बात करवाइए, तब मैं भरोसा कर सकता हूँ। कयल कहने लगती है कि एक्चुअली सर अगर हम चाहेंगे तो हम बात नहीं कर सकते, आत्माओं को भी हमसे कम्युनिकेट करने की इच्छा होनी चाहिए, उनकी एनर्जी हमारे आसपास होनी चाहिए। सो उसके बाद कयल अपने एप्लीकेशन का इस्तेमाल करके उस साइंटिस्ट के बेटे की आत्मा को बुलाने लगती है कि अगर आप यहाँ पर हो तो रेस्पॉन्स कीजिए। बहुत बार बुलाने पर भी कोई रेस्पॉन्स नहीं मिलता। साइंस मानने वाला बंदा कहने लगता है देखा ये सब कुछ अफवाह है, भूत वूत कुछ नहीं होते। खैर उसके बाद इन चारों के बीच और थोड़ा डिबेट होने के बाद यहाँ पर यह शो खत्म होता है। खैर दूसरे सीन में नलन नाम के एक बंदे को दिखाया जाता है। एक्चुअली नलन और कायल एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। फिलहाल नलन कायल के भाई प्रेम से मिलने के लिए किसी रेस्टोरेंट आता है। एक्चुअली प्रेम एक पुलिस ऑफिसर होता है। नलन के बारे में पूछने पर नलन ये कहने लगता है कि इसका एक रेस्टोरेंट है और वो भी लोन पर लिया हुआ। यह जानने के बाद प्रेम नलन की बहुत बेइज्जती करने लगता है, मतलब तुम खुद एक कर्जे में डूबे हुए हो, तुम्हारा कोई ठिकाना नहीं, ऐसे में मैं अपनी बहन की शादी तुमको देकर कैसे करूंगा, मैंने अपनी बहन के लिए एक लड़का ढूंढ लिया है। ऐसा कहते ही तभी यहाँ पर अरविंद नाम का एक बंदा आता है। प्रेम अरविंद के सामने भी नलन की बहुत बेइज्जती करने लगता है, बेचारा वहाँ से उठ के चला जाता है। उसके बाद कयल नलन को कॉल करने लगती है मीटिंग के बारे में पूछने के लिए, लेकिन नलन पहले से ही गुस्से में होता है, कयल का फोन पिक ही नहीं करता। उसके बाद नलन वापस अपने रेस्टोरेंट आता है। kitchen में दामू नाम का एक बंदा काम करते रहता है और नलन दामू को अपने बड़े भाई की तरह मानते रहता है। सो दामू नलन को समझाने लगता है कि लाइट ले लो उसकी बातें।
अपने मीटिंग की बात कायल को बताओ, वो संभाल लेगी। एक्चुअली नलन इस रेस्टोरेंट का ओनर होता है। इसके बावजूद भी ये खुद kitchen में जाकर वर्कर्स के साथ काम करते रहता है। अपने वर्कर्स को अपनी दोस्त की तरह मानते रहता है। तभी एक वर्कर नलन के पास आकर कहने लगता है कि बॉस, किसी ने ये स्टैचू टेबल पर ही छोड़कर चले गए। नलन कहने लगता है, ठीक है, इस स्टैचू को रैक में रख दो, बाद में इसका ओनर आएगा तो उसे दे दो। इस तरह से वो इजिप्ट की स्टैचू नलन के रेस्टोरेंट में ही रहती है। खैर, थोड़ी देर के बाद ये एक बंदा kitchen के सारे लाइट्स वगैरह बंद करके बाहर जाकर बस ऐसे ही सिगरेट पीते रहता है। और जब ये बंदा अपने घर जाने ही वाला होता है, ये देखता है कि kitchen के लाइट्स ऑन हो चुके हैं। ये बंदा सोचने लगता है कि मैं अभी अभी तो ऑफ करके आया। अंदर जाकर देखने पर गैस भी ऑन होती है। तो ये बंदा दोबारा गैस और लाइट्स ऑफ करके वापस अपने घर चला जाता है। खैर, सुबह होने के बाद जब नलन वापस अपने रेस्टोरेंट आता है तो इसकी kitchen के सारे के सारे सामान बिखरे होते हैं। जैसा लगता है कि रात को कोई क्लीन कर कर ही नहीं गया। नलन अपने वर्कर को कॉल करके डांटने लगता है क्या मैंने तुमसे कहा था ना कि kitchen क्लीन कर कर ही तुम अपने घर जाना। वो बंदा यही कहने लगता है, अरे बॉस, मैं तो kitchen और लाइट्स ऑफ कर कर ही घर गया, मैं आधे घंटे के लिए बाहर जा रहा हूँ, उसके अंदर मेरा kitchen क्लीन होना चाहिए, फटाफट से रेस्टोरेंट आ जाओ तुम। उसके बाद नलन एक बंदे से मुलाकात करने के लिए जाता है। शायद इस बंदे से नलन कोई प्लेस खरीदा, उसके पेपर्स दे देता है ये बंदा। दूसरी तरफ रेस्टोरेंट में वर्कर्स आकर सारा kitchen को साफ करते रहते हैं। एक वर्कर अपने को वर्कर से यही बात कहने लगता है कि कल रात को मैं सारा kitchen क्लीन कर कर ही गया, ऐसे कैसे बॉस मुझे डांट सकते हैं। ऐसा कहते हुए जब वो बंदा फ्रिज को ओपन करता है तो फ्रिज में एक नई किस्म की डिश होती है, सम काइंड ऑफ Sweet. इस चीज को सारे लोग टेस्ट करने लगते हैं, जबरदस्त टेस्टी होता है। और उसी तरह एक दूसरे से पूछने लगते हैं कि ये Sweet किसने बनाया। सारे लोग यही कहने लगते हैं कि मैंने नहीं, मैंने नहीं। तभी दामू आकर कहने लगता है कि शायद इस Sweet को नलन ने बनाया होगा हमको सरप्राइज देने के लिए। सो दूसरे वर्कर्स यही सोचने लगते हैं कि कल रात बॉस ने ही kitchen में काम करके हमको डांटने लगे। उसके बाद दामू इस डिश को डिस्प्ले में रख देता है। थोड़ी देर के बाद जब एक छोटी बच्ची इस Sweet को टेस्ट करके अपने पापा को जाकर बताने लगती है, वो बंदा दामू के पास आकर कहने लगता है कि अगले हफ्ते मेरी बेटी का बर्थडे है और मुझे ये डिश चाहिए थर्टी फाइव केजीज का। तो ये लोग बिना नलन से पूछे इस बंदे का ऑर्डर ले लेते हैं। खैर, दूसरे दिन नलन का बर्थडे होने की वजह से नलन और कायल एक दूसरे से मुलाकात करके नलन का बर्थडे मनाने लगते हैं। ये दोनों एक दूसरे के साथ बहुत ही अच्छा टाइम स्पेंड करने लगते हैं। खैर, आधी रात को जब कायल पानी पीने के लिए फ्रिज ओपन करती है तो फ्रिज में इसको वो नया डिश नजर आता है। कायल यही सोचने लगती है कि इस डिश को नलन ने बनाया, इसको टेस्ट करने लगती है, जबरदस्त टेस्टी होता है। तभी यहाँ पर नलन आता है और कायल नलन की तारीफ करने लगती है कि तुमने ये जो Sweet बनाया बहुत टेस्टी है, वैसे रात भर तुम मेरे साथ ही थे, ये डिश कब बनाई तुमने। नलन यही कहने लगता है कि मैंने इस Sweet को नहीं बनाया। कायल कहने लगती है कि बस करो तुम्हारा नाटक, सुबह दामू भैया ने ही मुझे बताया कि तुमने एक नई डिश बनाई और उसका नाम मैंने ही रखा। खैर, सुबह होने के बाद दामू नलन के पास आकर दोबारा उस Sweet के बारे में तारीफ करने लगता है।
और नलन को ज़बरदस्ती kitchen में ले जाकर इसे कहने लगता है कि तुमने उस डिश को कैसे बनाया, वो हमें भी सिखाओ यार। इस तरह से सारे सामान इसके सामने रख देता है। अब नलन को कुछ भी समझ में नहीं आता कि इसने उस डिश को नहीं बनाया तो अब कैसे बनाएगा। खैर जो भी हो, एक ट्राई मारने के लिए नलन उस डिश को बनाने लगता है। थोड़ी देर के बाद वो Sweet बन भी जाती है। जब सारे लोग टेस्ट करते हैं तो एग्जैक्टली वही टेस्ट मिलता है इन लोगों को। अब नलन को ही समझ में नहीं आता कि इस डिश को मैंने कैसे बना लिया। ये खुद शौक में रह जाता है। खैर नलन अपने ही रेस्टोरेंट में सोता रहता है। सोते वक्त भी यही सोचने लगता है कि मैंने उस डिश को कैसे बना लिया, मैंने तो नहीं बनाई उस डिश को। तभी अचानक से इसकी रेस्टोरेंट की लाइट चली जाती है। थोड़ी देर के बाद नलन को कोई लड़की की रोने की आवाज सुनाई देने लगती है। अब नलन टॉर्च लाइट लेकर उस आवाज को फॉलो करने लगता है। ढूँढने लगता है कि आखिरकार वो आवाज कहाँ से आ रही है, रेस्टोरेंट से या kitchen से। ऐसा ढूंढते हुए जब वो kitchen में जाता है तो kitchen के काफी सारे सामान बिखरे पड़े होते हैं। उसके बाद जब फ्रिज ओपन करके देखता है तो फ्रिज में वही डिश होती है, ताज़ा बनाई हुई। दोबारा नलन को वही लड़की की रोने की आवाज सुनाई देने लगती है, उसी kitchen में थोड़ी दूरी पर। जब नलन थोड़ा आगे जाता है तो नलन को खून में लथपथ एक लड़की की दो पैर नजर आते हैं। नलन धीरे धीरे उस लड़की की तरफ आगे बढ़ने लगता है। जब इस लड़की का चेहरा देखने ही वाला होता है तभी इसकी रेस्टोरेंट की लाइट आ जाती है। पलट कर उस तरफ देखता है तो वहाँ पर कोई भी लड़की मौजूद नहीं होती। दोबारा फटाक से लाइट चली जाती है। हॉरर मूवीज में एक बात तो मुझे बहुत अच्छी लगती है कि पहले भूत बिजली बचाने का काम करते हैं। खैर उसके बाद एक बंदा नलन के रेस्टोरेंट को फोन करके कुछ खाने का ऑर्डर बोलने लगता है। अब आधी रात होने के बावजूद भी बेचारा नलन उसी वक्त खाना प्रिपेयर करके खुद ऑर्डर देने के लिए उस बंदे के घर जाता है। इस बंदे का नाम होता है वीरा नारायणा। सो नारायणा खाना लेकर नलन को पाँच सौ रुपए की नोट दे देता है। खाना घर में लाकर जब नारायणा किसी और बंदे को कॉल कर ही रहा होता है तभी दोबारा इसकी घर की घंटी बजने लगती है। सोचने लगता है कि शायद इसकी गर्लफ्रेंड आई होगी, लेकिन दरवाजा ओपन करने पर बाहर नलन होता है खाना अपने हाथ में लिए हुए। नारायणा कहने लगता है कि अभी अभी तो तुमने मुझे खाना दिया था। इस तरह से जब टेबल पर देखता है तो टेबल पर कोई भी पार्सल नहीं होता। नारायणा सोचने लगता है कि शायद इसका वहम होगा। दोबारा नलन के हाथ में पाँच सौ रुपए की नोट थमाकर खाना अपने घर में लाता है। थोड़ी देर के बाद दोबारा इसकी घर की घंटी बजने लगती है। दरवाजा ओपन करने पर बाहर कोई भी मौजूद नहीं होता। घर में आकर नारायणा सोचने लगता है कि आखिरकार हो क्या रहा है, एक ही बंदा दो बार खाना कैसे दे सकता है। इस तरह से जब टेबल के ऊपर खाना रखता है दोबारा इसकी घर की घंटी बजने लगती है। दरवाजा ओपन करने पर इस बार इसकी गर्लफ्रेंड आई होती है। उसके बाद जब नारायणा उस पार्सल को ओपन करता है तो इसमें वो डिश मौजूद होती है। टेस्ट करने पर जबरदस्त टेस्टी होता है, अपनी गर्लफ्रेंड को भी खिलाता है। उसके बाद नारायणा अपनी गर्लफ्रेंड को लेकर अपने कमरे में जाने लगता है, लेकिन शॉकिंगली इसकी गर्लफ्रेंड बाथरूम से बाहर आती है स्नान करके। नारायणा से कहने लगती है कि इतनी देर कहाँ पर थे तुम, मैंने सोचा था कि हम दोनों मिलकर स्नान करेंगे। नारायणा शौक में रहकर जब पीछे देखता है तो कोई भी मौजूद नहीं होता। उसके बाद नारायण की गर्लफ्रेंड नारायण को स्नान करने के लिए बाथरूम में भेजती है।
एक्चुअली इसका बाथरूम स्टीम वाला बाथरूम होता है। जब ये स्नान कर रहा होता है तो देखते ही देखते बाथरूम का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ने लगता है और उसी गर्मी की वजह से नारायण की मौत हो जाती है। खैर, दूसरे दिन कयल का भाई प्रेम नलन को हॉस्पिटल बुलाता है। बातों ही बातों में प्रेम नलन पर ही शक करने लगता है कि कल रात तुम खाना देने के लिए वीर नारायण के घर गए थे, शायद तुमने उसको मार दिया, क्योंकि प्रेम पहले से ही नलन को पसंद नहीं करता। तो नलन को इस केस में फंसाने की कोशिश करने लगता है। नलन यही बताने लगता है कि मैं उसको क्यों मारूँगा। हाँ ये बात सच है कि कल रात में खाना देने के लिए उसके घर गया था। ये तो मेरा जॉब है, बस। इसी बातों ही बातों में अरविंद यहाँ पर आता है और एक्चुअली अरविंद नारायण को ऑलरेडी जानता था। Some kind of business partners Narayan की डेड बॉडी देखने के लिए यहाँ पर आया होता है। खैर रेस्टोरेंट वापस जाते समय नलन इसी के बारे में सोचते रहता है कि आखिरकार मेरे साथ क्या हो रहा है। कल रात kitchen में कौन लड़की नज़र आई थी और आज नारायण की मौत हो गई। फटाफट से दामू को बोलकर अपने kitchen में सीसीटीवी कैमरा फिक्स करवाता है। रात होने के बाद नलन बिना सोए अपने फ़ोन के ज़रिए से अपने kitchen को ही वॉच करते रहता है। यही जानने के लिए कि आखिरकार वो Sweet कौन बना रहा है। तभी नलन को उस kitchen में एक अजीब की लड़की नज़र आती है। डर के मारे अपना फ़ोन ही फेंक देता है इसकी जात का। फटाफट से kitchen में जाने लगता है। तो सच में kitchen में एक अजीब की लड़की नज़र आती है। बाल बिखरे हुए, बहुत ही भयानक चेहरा। खैर सुबह होने के बाद फ्रिज में नलन वही डिश को देखता है, वही Sweet को। गुस्से में आकर नलन इस Sweet को ही फेंक देता है। समझ में नहीं आता कि ये Sweet इसकी kitchen में कैसे आ रहा है। नलन दामू को बुलाकर कहने लगता है कि भैया, इस kitchen में कुछ ना कुछ है, कुछ अजीब सी घटनाएँ हो रही है। यह सुनने के बाद दामू और दो बंदे इसी रेस्टोरेंट में रात गुजारने का सोचते हैं। टाइम पास होने के लिए दारू वगैरह पीते हुए नलन के बारे में ही बात करते रहते हैं। बातों के दरमियान में जब एक बंदा kitchen में जाता है कुछ खाने को लाने के लिए तो फ्रिज में वही डिश मौजूद होती है। Sweet लेकर जब वो वापस बाहर आ रहा होता है तो इन तीनों के साथ कुछ अजीब से हॉरर इंसिडेंट्स पेश आने लगते हैं। ये तीनों भी बेहोश हो जाते हैं। एट the same time दूसरी तरफ़ नलन अरविंद से बात करने के लिए उसके घर जाता है मतलब अपनी और कयल की बात बात करने के लिए। थोड़ी देर अरविंद से बात करने के बाद वापस अपने रेस्टोरेंट आता है तो नलन के साथ भी कुछ हॉरर इंसिडेंट्स पेश आने लगते हैं। स्पेशली इसके कानों में कुछ अजीब की फ्रीक्वेंसी सुनाई देने लगती है। नलन उस फ्रीक्वेंसी, उस आवाज़ को सुन ही नहीं पाता, अपने कान ही बंद कर लेता है। देखते ही देखते इसके kitchen में बहुत सारा धुआँ फैलने लगता है और उसी धुएँ के अंदर से एक अजीब की लड़की इसके सामने आ खड़ी थी है। इस लड़की को देखने के बाद इसके तो होश ही उड़ जाते हैं। इस तरह से यहाँ पर आधी मूवी खत्म होती है। खैर, सुबह होने के बाद नलन अपने वर्कर्स को देखने के लिए हॉस्पिटल जाता है, उनका हालचाल पूछने के लिए। दामू तो बहुत सीरियस कंडीशन में होता है। तभी प्रेम नलन के पास आकर इसका कॉलर पकड़ते हुए कहने लगता है कि जिस तरह से तुमने वीरा की हत्या की, उसी तरह से अरविंद को भी हत्या की, अब तुम मेरे हाथों से नहीं बच सकते। तब जाके नलन को ये बात पता चलती है कि कल रात अरविंद की भी मौत हो गई। नलन यही कहने लगता है कि ये बात सच है कि कल रात मैं अरविंद से मिलने के लिए उसके घर गया था, लेकिन मैंने उसको नहीं मारा। चाहे तो आप सीसीटीवी फुटेज चेक कर सकते हो।
उसी वक्त कांस्टेबल प्रेम से कहने लगता है कि सर फॉरेंसिक रिपोर्ट आ गई, अरविंद का सुसाइड था। हॉस्पिटल से बाहर आने के बाद कयल नलन से पूछने लगती है कि आखिरकार अरविंद के घर में क्या हुआ। सो नलन कल रात क्या हुआ वो बताने लगता है। अरविंद के घर जाने के बाद अरविंद नलन को बहुत देर तक वेट करवाने लगा। जब अरविंद अपने कमरे में जाकर दारू की बोतल लेने ही वाला होता है, तभी इसके साथ कुछ हॉरर इंसिडेंट्स पेश आने लगते हैं। एट द सेम टाइम दूसरी तरफ नलन अरविंद के घर में वो स्वीट को देखता है। इसके तो होश ही उड़ जाते हैं कि ये स्वीट, ये डिश यहाँ पर कैसे आई। अरविंद को देखने के लिए जब नलन अरविंद के कमरे में जाता है तो अरविंद किसी दूसरे कमरे में खींचा चला जाता है, कोई इसका गला घोट रहा होता है। वो हादसा देखने के बाद जब नलन वापस अपने रेस्टोरेंट आता है तो रेस्टोरेंट में इसके वर्कर्स जख्मी हालत में होते हैं। और उसी तरह नलन कायल को ये भी कहने लगता है कि कल रात इसने अपने kitchen में एक बच्ची को देखा। उसके बाद नलन और कायल रेस्टोरेंट आते हैं। आप कायल के पास तो एप्लीकेशन होता है ना, भूतों से बात करने का एप्लीकेशन। उस एप्लीकेशन को एक्टिवेट करके आत्मा को बुलाने लगती है। तभी kitchen में कायल को एक लड़की की आत्मा दिखाई देती है और वो आत्मा वही डिश बनाती रहती है, स्वीट वाला। उस आत्मा से कहने लगती है कि कौन हो तुम, यहाँ पर क्यों आई हो, चली जाओ यहाँ से। तो वो आत्मा मुस्कुराते हुए फिलहाल यहाँ से गायब हो जाती है। दूसरे दिन ये दोनों एक लाइब्रेरियन के पास जाते हैं। वही स्टार्टिंग में कायल के साथ डिबेट पर बैठा था। इस बंदे को जो हुआ वो सारी बात बताने लगते हैं। तो पहले तो ये बंदा उस स्वीट के बारे में सर्च करने लगता है। सो इंटरनेट में इन तीनों को एक वीडियो मिलता है जिसमें उसी स्वीट के बारे में थोड़ी सी न्यूज़ होती है। मतलब काफी सारे लोग एक रेस्टोरेंट जाकर उसी स्वीट को खाया करते थे। उसके बाद इसी वीडियो में नलन तीन लोगों को देखता है, जो फिलहाल दो लोग मरे थे, एक है अरविंद, दूसरा नारायणा। इन दोनों के साथ उस रेस्टोरेंट में एक और बंदा भी होता है कि शायद उस आत्मा का नेक्स्ट टारगेट यही बंदा हो सकता है। खैर उसके बाद इंटरव्यू देखने पर यह बात पता चलती है कि उस रेस्टोरेंट का नाम था मित्रा स्वीट्स। रानी औरत का नाम होता है और उसकी बेटी का नाम होता है मित्रा। सो उसके बाद नलन और कैल ये दोनों रानी से मुलाकात करने के लिए उसके अपार्टमेंट जाते हैं। वॉचमैन कहने लगता है, अरे सर, माँ बेटी तो कब का घर खाली करके चले गए। उसी वक्त इस अपार्टमेंट का सेक्रेटरी अंदर आने लगता है। नलन सेक्रेटरी से रानी के बारे में पूछने लगता है कि मैं रानी का दूर का रिश्तेदार हूँ, उनके बारे में जानने के लिए आया हूँ, आजकल वो कहाँ पर रहते हैं। सेक्रेटरी कहने लगता है कि मित्रा जब स्वीट बना रही थी तो गैस सिलेंडर फटकर मित्रा वही के वही मर गई। अब बेटी मरने की वजह से रानी पागल होकर कहीं पर चली गई। उसके बाद नलन वॉचमैन को अरविंद की फोटो दिखाकर पूछने लगता है, क्या तुम इन दोनों को जानते हो? तो वॉचमैन इन दोनों को देखकर नलन और कैल पर गुस्सा करके यहाँ से बाहर जाने के लिए कहता है। खैर रात होने के बाद नलन चोरी चुपके रानी के फ्लैट में घुसकर उसकी तलाशी लेने लगता है। फ्लैट में ज्यादा कुछ नहीं मिलता, लेकिन एक स्केच की किताब मिलती है। स्केच बुक लेकर जब नलन लिफ्ट में आता है तो इस लिफ्ट में अपार्टमेंट का सेक्रेटरी भी होता है। अनलकीली नलन को देख लेता है, पूछने लगता है कि तुम अपार्टमेंट में क्या कर रहे हो, सेक्रेटरी कहाँ पर हो तुम?
लिफ्ट रोकने की कोशिश करने लगता है। लिफ्ट रुकने के बाद यहाँ पर सेक्रेटरी आता है, नलन को बाहर खींचने की कोशिश करने लगता है। लेकिन इसी दरमियान में वो सिक्योरिटी गार्ड नीचे गिरकर इसका सर लिफ्ट के डोरों के बीचों बीच फंस कर रह जाता है। वो सेक्रेटरी और नलन इस सिक्योरिटी गार्ड को बचाने की कोशिश करने लगते हैं, लेकिन तभी लिफ्ट नीचे आने की वजह से उस सिक्योरिटी गार्ड की मौत हो जाती है। खैर, थोड़ी देर के बाद नलन कयल और उस लाइब्रेरियन के पास आता है। वहाँ पर जो हुआ वो सारी बात इन दोनों को बताने लगता है। नलन को शक होने लगता है कि अब तक जो तीन लोग मरे, वो सारे के सारे इसके आंखों के सामने ही मरे। आखिरकार ऐसा क्यों हो रहा है? और स्केचबुक ओपन करने पर उस बच्ची ने नलन की स्केच ड्रॉ की होती है, जिसका मतलब उस बच्ची ने नलन को ऑलरेडी देख चुकी थी। खैर, उसके बाद नलन और कयल दोबारा रेस्टोरेंट जाकर कयल अपने एप्लीकेशन की मदद से मित्रा की आत्मा को बुलाने की कोशिश करने लगती है, मित्रा की माँ के बारे में जानने के लिए। थोड़ी देर के बाद सच में मित्रा की आत्मा इन दोनों के सामने प्रकट होती है। नलन मित्रा की आत्मा से यही बात पूछने लगता है कि आखिरकार तुम यहाँ पर क्यों हो? मेरी आंखों के सामने क्यों मौतें हो रही है? क्या कनेक्शन है तुम्हारा मेरा? आखिरकार तुम्हारी माँ कहाँ पर है? मित्रा की आत्मा हंसते हुए इन दोनों से कहने लगती है कि मेरी माँ भी यहीं पर है। ऐसा कहते ही रानी की आत्मा इन दोनों के पीछे प्रकट होने लगती है, जिसका मतलब माँ बेटी की दोनों की मौत हो गई। उसके बाद सीन थोड़ा फ्लैशबैक में जाने लगता है। एक्चुअली मित्रा और उसकी माँ रानी अपनी जिंदगी में बहुत खुश थे। इनकी एक छोटी सी बेकरी होती है। खैर, एक दिन जब मित्रा ऑटो के जरिए से अपने स्कूल जा रही होती है तो बीच रास्ते में ही इसका ऑटो ब्रेकडाउन हो जाता है। ड्राइवर कहने लगता है कि बेटा थोड़ी देर वेट करो, मैं भी ठीक करता हूँ। सो मित्रा थोड़ा टाइम स्पेंड करने के लिए पास ही के एक ग्राउंड में जाकर बैठती है और इत्तेफाक से उसी ग्राउंड में नलन क्रिकेट खेल रहा होता है। तो मित्रा नलन की स्केच बनाती रहती है। मित्रा के सर पर जबरदस्त तरीके से बॉल लगती है और बॉल मारने वाला नलन ही होता है। सर को बॉल लगते ही बेचारी मित्रा बेहोश गिर जाती है। ऑटो ड्राइवर मित्रा को फटाफट से हॉस्पिटल ले जाने लगता है, लेकिन अनलकीली नलन मित्रा को देख नहीं पाता। खैर, मित्रा को टेस्ट करने के बाद डॉक्टर रानी को एक बुरी खबर सुनाने लगता है कि मित्रा को एमनीशिया हुआ, मतलब मित्रा को कुछ बातें थोड़ी देर के लिए ही याद होती है। धीरे धीरे ये बीमारी कम हो जाएगी दवाइयों के जरिए से, जब तक आप अपनी बेटी का ख्याल रखिए। खैर, हॉस्पिटल से वापस आने के बाद बेचारी मित्रा काफी सारी बार अपने घर का एड्रेस ही भूल जाती है। इसको सिर्फ अपनी माँ ही याद होती है, बाकी सब कुछ गजनी टाइप। रानी मित्रा को एक स्मार्ट वॉच देती है जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें फीड कर रखी थी, जैसे फ्लैट का नंबर, घर का एड्रेस, स्कूल का एड्रेस। खैर, एक दिन रानी को कुछ काम होने की वजह से मित्रा अकेले ही लिफ्ट के जरिए से अपने फ्लैट आने लगती है और इस लिफ्ट में वो सिक्योरिटी गार्ड होता है जो मरा था ना लिफ्ट के जरिए से वो वाला बंदा। सो मित्रा को अकेला देखकर इसके साथ मिसबिहेव करने लगता है। मित्रा सिक्योरिटी गार्ड से कहने लगती है कि अंकल आप मेरे साथ गलत कर रहे हो, मैं ये बात अपनी मॉम को बताऊंगी। सिक्योरिटी गार्ड रिक्वेस्ट करने लगता है कि बेटा बेटा मुझे माफ कर दो, गलती से लग गया, प्लीज किसी को मत बताना वरना मेरी जॉब चली जाएगी। उसके बाद जब मित्रा का फ्लैट नंबर आने के बाद मित्रा इस सिक्योरिटी गार्ड की बात भूल जाकर उल्टा इसे ही बाय बोलने लगती है। सिक्योरिटी गार्ड को समझ में नहीं आता कि अचानक से इसको क्या हो गया। खैर, दूसरे दिन ये सिक्योरिटी गार्ड दूसरे सिक्योरिटी गार्ड से मित्रा के बारे में पूछने लगता है कि उस बच्ची को क्या प्रॉब्लम है। तो दूसरा सिक्योरिटी गार्ड इस बंदे को सारी बात बताने लगता है कि उस बच्चे का एक्सीडेंट हुआ जिसकी वजह से वो दस मिनट के बाद भूल जाती है। यह जानने के बाद मित्रा जब कभी भी स्कूल से वापस अपने फ्लैट आ रही होती है, लिफ्ट के ज़रिए से वो सिक्योरिटी गार्ड लिफ्ट को बीच रास्ते में ही रुकाकर मित्रा के साथ बलात्कार करते रहता है। एक बार नहीं, दो बार नहीं, हर रोज यही चीज करते रहता है। अब बेचारी मित्रा को कुछ भी याद नहीं रहता, जिसकी वजह से अपनी माँ को भी नहीं बता पाती। खैर, एक दिन इस अपार्टमेंट का सेक्रेटरी उस सिक्योरिटी गार्ड को यह कांड करते हुए देख लेता है। उसको बहुत मारने पीटने लगता है, बहुत डांटने लगता है। कुछ दिनों बाद मित्रा की तबीयत थोड़ा और बिगड़ने लगती है। माँ से कहने लगती है कि माँ, मुझे बहुत सर दुख रहा है और उसी तरह बहुत बॉडी पेन्स भी है। खैर, दूसरे दिन इस अपार्टमेंट में कुछ फ़ंक्शन वगैरह चलते रहता है। फ़ंक्शन को मित्रा और उसकी माँ भी आती है, लेकिन मित्रा की तबीयत कुछ ठीक नहीं होती, जिसकी वजह से मित्रा खुद ब खुद लिफ्ट के ज़रिए से अपने फ्लैट जाने लगती है। इस तरफ़ नीचे फ़ंक्शन में रानी अपनी बेटी को नहीं देखती, सारे लोगों से पूछताछ करने लगती है कि आप लोगों ने मित्रा को देखा। इसी दरमियान में रानी सेक्रेटरी के पास आकर मित्रा के बारे में बताने लगती है कि सर, मेरी बेटी नज़र नहीं आ रही, प्लीज़ आप एक बार अनाउंस करिए ना। तभी उस सेक्रेटरी के रूम से मित्रा की स्मार्ट वॉच की आवाज़ आने लगती है। जब रानी अंदर जाती है तो बेचारी मित्रा बहुत ही बुरी हालत में होती है और इस फ्लैट में ऑलरेडी वॉचमैन, सेक्रेटरी, नारायणा, अरविंद, ये सारे लोग मिलकर मित्रा का बलात्कार कर चुके होते हैं। उसके बाद ये चारों मिलकर रानी को भी मार देते हैं। इन दोनों की लाश को इन्हीं के बेकरी में ले जाकर रानी के टुकड़े टुकड़े करते हैं। बाद में गैस सिलेंडर ऑन करके बेचारी मित्रा को भी मार देते हैं। खैर, ये सच जाने के बाद बेचारा नलन और कयल बहुत फील होने लगते हैं कि उन हैवानों ने इस छोटी बच्ची के साथ ऐसा जुल्म किया। सारी की सारी गलती मेरी है, मेरी वजह से ही मित्रा की याददाश्त चली गई। असली गुनहगार तो मैं हूँ। उसके बाद कयल और नलन प्रेम के पास जाकर मित्रा और उसकी माँ के बारे में बताने लगते हैं कि एक्चुअली उन दोनों का एक्सीडेंट नहीं बल्कि मर्डर हुआ, उसके बारे में थोड़ा इंक्वायरी करो। दूसरी तरफ़ उस अपार्टमेंट का सेक्रेटरी दो जादूगरों को बुलाकर अपनी प्रॉब्लम बताकर इसे बाहर निकालने के लिए कहता है। इनमें से बड़ी जादूगरनी कहने लगती है कि पहले माँ बेटी का सर ढूंढकर उसको जलाना होगा, तभी उन दोनों की आत्मा इस दुनिया से चली जाएँगी। मतलब सेक्रेटरी ने उन दोनों की लाशों को कहीं पर दफनाया होता है। यहाँ आने के बाद ये जादूगरनी सराउंडिंग में आग लगाकर उस सेक्रेटरी को इसके बीच में ही रहने के लिए कहती है। ये लोग जाकर सर ढूंढेंगे, लेकिन थोड़ी देर बाद यहाँ पर बारिश होने की वजह से ये आग बुझ जाती है। उसके बाद माँ बेटी की आत्मा इस सेक्रेटरी को पटक पटक कर मारने लगते हैं। एट the same time वो जादूगरनी रानी की लाश को फाइंड आउट करके उसका सर जलाने लगती है। उसी वक्त नलन भी यहाँ पर पहुंचकर इस सेक्रेटरी से फाइट करने लगता है। अब यहाँ पर प्रेम भी आ जाता है। नलन प्रेम की गन लेकर उस सेक्रेटरी पर फायर करके उसको मार ही देता है। बाद में नलन मित्रा की आत्मा से माफ़ी मांगने लगता है, लेकिन मित्रा की आत्मा ऐसे जताने लगती है कि इसमें इसकी कोई भी गलती नहीं। इस तरह से ये माँ बेटी की आत्मा शांत होकर इस दुनिया से चले जाते हैं। फाइनल सीन में एक अनजान बंदा नलन के रेस्टोरेंट आकर उस इजिप्ट स्टैचू के बारे में पूछने लगता है कि कुछ दिनों पहले एक डॉल को यहीं पर भूलकर चला गया। सो नलन वो इजिप्ट की डॉल इस बंदे को दे देता है। इस तरह से ये मूवी यहाँ पर दी एंड होती है। तो मूवी कैसे लगी कमेंट करके बताना ज़रूर। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक take care, bye bye, see you soon.